के तहत मामला आगे बढ़ता है बढ़ता रहेगा हाई कोट ने ये भी कहा कि गवा के बयानों को खारज नहीं कर सकते हैं साथी साथ हाई कोट की तरफ से ये भी कहा गया या जो हाई कोट अपना फैसला जो पढ़ रहा है उसमें ये कह रहा है कि केजरिवाल गवा को क्रॉस ए तर्म है, तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है, आरोप रतारोप का दौर जारी है, क्योंकि लोग सबाचुनाव में जब दिली की साथ सीतों के लिए वोटिंग होगी, तो ये पहलू भी बेहत खास हो जाएगा, विकरांत यादव हमारे सयोगी लगाता जानकारी क के साथ, विकरांत एक बाद फिर से, क्योंकि इस वक्त दिली पर पूरे देश की निगाहे टिकी हुई है, इस मामले पर चाहे वो खानूनी तौर पर हो, या फिर राजनेतिक तौर पर, दोनों पहलू जानेंगे आपसे. देखिए, इस समय कोट का जज्जमेंट क्योंकि रेगुलर आ रहा है, कोट जो भी जज्जमेंट दे रहा है, वो लगातार कोट लिखवा, बोल रहा है कोट के सामने, जसिस स्वन का अंता, एक बहुत ही महत्पून बाद, जो News 18 इंडिया के दर्शकों को इस समय जाननी कोट नहीं कहा कि political considerations जो है, वो सवाल कोट के सामने था ही नहीं, कोट को केवल कानूनी मसले को देखना है, कोट के सामने अर्विंद केजरिवाल और केंदर सरकार के बीच का conflict कोट के सामने नहीं था, कोट के सामने जो मामला है वो ED और अर्विंद केजरिवाल के बीच में है तो अर्विंद केजरिवाल और केन सरकार के बीच क्या विवाद चल रहा है किस सर्य के विवाद है ये conflict court को तह नहीं करना court के सामने केवल ED और अर्विंद केजरिवाल का मामला है और वो सबूतों के अधार पर इस मामले को देख रही है court ने एक और दूसरी बड़ी बात बोली है कि judges जो हैं वो कानून से बंदे होते हैं वो politics से नहीं बंदे होते और judgment legal principles हैं कानूनी जो बुन्यादी जानकारिया है principles हैं उनके अधार पर लिखा जाता है political affiliations के अधार पर judgments नहीं होते तो बहुत बड़ी बात court ने ये बोली है और निश्चित तोर पर court की इंटिपनियों से अरविंद केजरिवाल दिली के मुख्यमंत्री उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी होने जा रही है क्योंकि court ने अपने आदेश में कई ऐसी चीजे पूरी तरीके से गिर करती है court केवल constitutional morality को लेकर चिंतित है उसी को लेकर court काम करती है और court का किसी भी political morality से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि अरविंद केजरिवाल के वकीर अभिशेक मनु सिंग्वी ने राजनीतिक तोर पर बहस को जब वो जिरह कर रहे थे काफी आगे ले गए थे और उन्हों ने इस पूरे मामले को राजनीतिक तोर से प्रेरित बताते हुए गरफतारी पर भी ये कहा था कि ये राजनीति के कारण ही गरफतारी की गई है तो court ने एक तरह से जो बचाव पक्ष की तमाम दलीले थी उन्हें खारिच किया है अभी हलंकि court का अंतिम फैसला नहीं आया ह लेकिन जिस तरह से court ये मामला दे रहा है उससे साफ जाहिर हो रहा है कि अरविंद केजरिवाल के लिए बहुत मुश्किल ये फैसला रहने वाला है court ने ये भी बोला है कि जो files ED ने court के सामने रखी है उससे ये साफ होता है कि केजरिवाल को जब गरफतार किया गया तो हर तरह के नियम और कानून का पालन किया गया जब उनकी गरफतारी हुई थी तो जो भी इस तरह के मामले में गरफतारी के नियम होते हैं उन सभी नियमों का पालन किया गया था और magistrate का जो order था वो भी काफी balanced order था और magistrate के order में भी काफी चीजे बकाइदा कारणों के साथ लिखी गई थी कोर्ट ने ये भी बोला है कि जो कोर्ट के सामने material है उसमें काफी सबूत अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ दिखाई दे रहे हैं बतोर individual और बतोर पार्टी सहियोजक तो हमारे सेयोगी विकरान तियादव ने देखे पूरी डीटेल यहां पर आप तक पहुँचाई है कि अब तक कानूनी प्रक्रिया के तहट क्या कुछ सामने आ चुका है जो दलीले यहां पर दी गई है और उसको लेकर हाई कोड की तरफ से क्या यहां पर सामने आ रहा है क्योंकि आज नजरे से फदली वालों की नहीं बलकि पूरे देश की टीकी हुई है बड़ी खबर इस वक्त केजरिवाल ब्रेकिंग के जरिया आप तक पहुँचा रहे हैं केजरिवाल गवा को क्रॉस कर सकते हैं गिरफतारी की टाइमिंग पर सवाल उठाना गलत हाई कोड की तरफ से यह कहा गया है उसकी टाइमिंग को लेकर सवाल नहीं उठाना चाहिए या जिस तरह से सवाल उठाये जा रहे हैं वो गलत है विखरांथ हमारे साथ बने हुए है विखरांथ टाइमिंग पर सवाल उठाना गलत गिरफतारी की कोड राजनीती का कोई अखाडा नहीं है यह भी यहाँ पर कहा हाई कोट ने कोट के सामने रखे हैं कोट ने खुद अर्विन के जीवाल के केंडिरिट का बयान सामने बया हुआ के अर्विन कि ए का या हाऊ। ले खुछ आधेओ ते हुआढने कोटा अर्विन के भी यहाँ चाल के यानने बद्भछ